मैं सभी देश वास्यों को बधाई देता हूँ। वित्त मंत्री निर्मला सितारमन जीवर उनकी पुरी टीम बहुत बधाई की पात्र है। साथियों ये बजट समाज के हर वर्ग को शक्ती देने वाला बजट है। ये देश के गाउं गरीब किसान को सम्रुद्धी की राह पर ले जाने वाला बजट है। पिछले दस वर्षों में पचीश करोड लोग गरीबी से बाहर निकले हैं। ये जो नियों बिड़े प्लाज बना है। ये बजट उनके ससक्ति करण की निरंतरता का बजट है। इन नवजवानों को अंगिनत नए आउसर देने वाला बजट है। इस बजट से शिच्छा और स्कील को नई स्केल मिलेगी। ये मिडल लास को नई ताकत देने वाला बजट है। ये जनजातिय समाच, दलीत, पिछडों को ससक्त करने की मजबूत योजनाओं के साथ आया है। इस बजट से महिलाओं की आर्थिक भागेदारी सुनिश्चित करने में मदन मिलेगी। इस बजट से छोटे व्यापारियों, MSMIS को और कि लगूत जोबों को प्रगती का नया रास्ता मिलेगा। बजट में मैनुफेक्टरिंग पर भी बल है, इंफ्रास्त्रक्चर पर भी बल है। इससे आर्थिक भिकास को नई गती मिलेगी और गती को भी निरंतरता मिलेगी। साथियों, रोजगार और स्वरोजगार के अभूत पुर्व आउसरवड ये हमारी सरकार की पहचान रही है। आज का बजेट इसे और सुद्रुड करता है। देश और दुनिया ने P.L.I. स्कीम की सफलता देखी है। अब इस बजेट में सरकार ने Employment Linked Incentive स्कीम की गोशना की है। इसे देश में करोडों करोडों नए रोजगार बनेंगे। इस योजना के तहत जीवन में पहली नोकरी पाने वाले युवा की पहली तनक्वा हमारी सरकार देगी। स्कील डवलप्मेंट और उच्च सिख्षा के लिए मदद हो या फिर एक करोड नवजवानों को इंटरंशिप की योजना इससे गाउं के गरीब के मेरे नवजवान साथी मेरे बेटे बेटी देश की टॉप कंपनियों में काम करेंगे। उनके सामने संभावनाओं के नए द्वार खुलेगे। हमें हर शहर, हर गाउं, हर गर एंटर्पिनर्स बनाना है। इसी उद्देश से बिना गरंटी के मुद्रा लोन की लिमिट को दस लाग से बढ़ा कर बिस लाग रुपी किया गया है। इससे छोटे कारवारियों, विशेश रुप से महलाओं, दलीत, पिछडे, आदिवासी परिवारों में स्वरोजगार को बल मिलेगा। साथियों, हम सब लोग मिलकर भारत को ग्लोबल मैनिफेक्टरिंग हब बनाएंगे। देश का MSME सेक्टर मद्यमबर्ग से जुड़ा हुआ है। एक प्रकार से MSME सेक्टर की उनर्शिप मद्यमबर्ग गही है। और इसी सेक्टर से गरीबों को जादा से जादा रोजगार भी मिलता है। छोटे उद्योगों की बड़ी ताकत उस दिशा में हमारा एहम कदम है। इस बजेट में MSME के लिए Ease of Credit बढ़ाने वाली नई योजना का एलान किया गया है। manufacturing और exports ecosystem को हर जीले तक ले जाने के लिए बजेट में एहम गोशना की गई है। e-commerce, export hubs और food quality testing के लिए 100 units ऐसे कदमों से one district, one product भ्यान को गती मिलेगी। साथियों ये budget हमारे startups के लिए innovation ecosystem के लिए देर सारे नए अवसर लेकर आया है। space economy को बढ़ावा देने के लिए 1000 करोड रूपय का fund हो, angel tax हटाने का फैसला हो, ऐसे कई सारे कदम इस budget में उठाए गए है। साथियों, record high capex economy का एक driving force बनेगा, 12 नए industrial nodes, देश में नए satellite towns का विकास, और 14 बड़े शहरों के लिए transit plants, इससे देश में नए economic hub विक्सित होंगे, और बहुत बड़ी संख्या में नए रोजगार बनेंगे। साथियों, आज defense exports records तरपर है, इस budget में defense sector को आत्म निर्फर मनाने के लिए अनेत प्रावधान किये गए हैं। आज पूरी दुनिया में भारत के प्रती आकर्शन बड़ा है, और भारत में तूरिजम के खेत्र में नई संभावनाय बनी हैं। तूरिजम खेत्र गरीब और मद्यम्वर के लिए कई अफसर लेके आता है। इस budget में तूरिजम खेत्र फिर भी विशेश बल दिया गया है। साथियों, NDA सरकार ने पिछले दस साल में ये सुनिशित किया है कि गरीब और मद्यम्वर को लगातार टैक्स से राहत मिलती रहे। इस budget में भी income tax में कटोती और standard deduction में भुद्धिक का फैसला लिया गया है। TDS के नियमों को भी सरल किया गया है। इन कदमों से हर टैस्ट पेर को अतिरिक्त बचत होने वाली है। साथियों, देश के विकास के लिए भारत के पूर्विछेत्र का संपूर्ण विकास, पूर्वोदय के विजन द्वारा हमारे इस अभ्यान को नई गती, नई उर्जा मिलेगे। हम पूर्वी भारत में कई महत्वपूर्ण इंफ्रसेक्टर जैसे हाइवेज, वाटर प्रोजेक्स और प्रावर प्रोजेक्स का निर्बान कर विकास को नई गती देंगे। साथियों, इस बजेट का एक बहुत बड़ा फोकस देश के किसान है। साम मिलेंगे, तो दूसरी और हमारे मद्यंबर के लिए फ़ल सब्जियों की उपलब्दता बढ़ेगी और परिवार के लिए पोशन भी सुनिस्चित होगा। कृसिक छेत्र में भारत का आत्मनिर्भर बनना समय की मांग है। इसलिए दलहन, तिलहन की पैदावर बढ़ाने के लिए किसानों को मदद की गोशना की गई है। साथियों, देश में गरीबी समाप्त हो, गरीब का सतक्ति करन हो, इस दिशा में भी आज के बजेट में प्रमुख गोशना की गई है। गरीबों के लिए तीन करोड नए घर बनाना ताय हुआ है, जन जातिय उन्नत ग्राम अभियान, सेट्यूरेशन एप्रोच के साथ पांच करोड आदिवासी परिवारों को मुलबुत सुविधाओं से जोडा जगा। इसके अलावा ग्राम सड़क योजना पचीस हजार नए ग्रामिन छेत्रों को औल वेजर रोड से जोड़ेगी, इसका अलाव देश के सभी राज्यों के दूर तराज गाउं को मिलेगा। साथियों, आज का बजेट नए अवसर, नई उर्जा लेकर आया है। ये डेर सारे नए रोजगार, स्वरोजगार के अवसर लेकर आया है। ये बेटर ग्रोथ और ब्राइट फ्यूचर लेकर आया है। आज का बजेट भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक ताकत बनाने के उस पूरी प्रक्रिया में कैटेलिस्ट का काम करेगा। विक्सित भारत की एक ठोस निव रखेगा। सभी देश वाचियों को बहुत बहुत सुपकामना है।